नमस्कार नियूस फोनीशन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हो रचाश्रमा उत्तर बिहार में बाठ की हालात में सुधार होने की बावजूद दर्भंगा और मुझपरपुर में अभी भी तबाही चारी है बात की जाए पुश्यम जमपारन तो वहां कि में हालात में काफ दर्भंगा के केवटी में मंगलवार को चौथी बार महराजी बांध तूटने से लोग दहश्रत में आ गया है पानी का फैलाव आसपास के तीन गाउं के अलावा बगल के शीसो पंचायत में भी हो गया है बागमती के तटवंद में रिसाफ जारी रहने के कारण के जलस्तर में कमी आई है लेकिन तिरहुत नहर से निकलने वाले पानी ने दर्जनों पंचायतों को अपनी चपेट में ले लिया है तिरहुत नहर के पुर्वी तटवंद के तूटने से नहर का पानी सक्रा प्रखंड के कई पंचायतों में खुश चुका है अब बाड का पानी दोनमा बाच्छी और वैस्शाली के पातेपूर की ओर पढ़ रहा है जहां के बाद ये गंगा में मिल जाएगा वहतिरहुत नहर के पुश्च में तडवन्द के टूटने के बाद नहर का पानी महमतपूर बदल होते हुए मुशहरी में प्रवेश्ट कर रहा है उधर बाया नदी के ओवर टॉप करने के बाद बाया का पानी पारू साहिब गंज और सरया प्रखंड में तेजी से फैलता जा रहा है पानी सरया होते हुए एनच 722 के ओर बढ़ने लगा है बागमती लखंदेही और मनुश्मारा के इस्तर होनेक सेजलेव की और आई कट्रा और गाया घाट के पंचैतों में फैले पानी के स्तर में कमी आई है हालाकि लोगों को अपने घर लोटे में अभी काफी समय लगेगा सिर्सिया में तटबंद से रिसाव के कारण हाया घाट बहेडी और कुशेश्वर स्थान पर संकट बरकरार है दर्भंगा में बागमती के ज जलस्तर में अच्छी गिरावट दर्ज की गई बाब जूत गोपाल गंज और चमपारन के इलाके में पानी का दवाब अभी बना हुआ है इधर दर्भंगा में खिरोई नदी और सिवान में घागरा नदी थोड़ी उपर चड़ी है सारन और चमपारन के तरपंदों के कई जगह तूटने की मरमत में इंजनियर सफल हो गए है लेकिन अब भी बांध पर पश्चों के शरल लेने के कारण परिशानी कम नहीं हो रही है विभाग के अधिकारी बांधों पर गैंप कर रहे हैं गंड़ा का डिश्चार्ज बालमिकी नगर बराज के पास घटकर एक ला हलाकि अब तक 63 लाख लोग बार की चपीट में हैं वहीं 16 ऐसे जिले हैं जहां पर बार का पानी घुश चुका है और लोगों की जिंदगिया तबाह हो गई है देश्चर दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए मार साथ बने रही हैं और देखते रहें नियूज फोनेशन नमस्का